नमस्कार दिन फर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ अंशिता श्रिवास्तप इस बुलेटन में आज बात होगी यूपी में चौथे चरण की मतदान की करनाटक में हिजाब पर बढ़ते विवात की जानेंगे यूपी चुनावों के बाद क्या तूट कर एडिया रिपोर्ट की लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजार सुर्खियों पर केंद्र ने पंजाब पॉलिटेक्स टीवी एब साइट और सोशल मीडिया प्लैटफोर्म की ये ब्लॉक केंद्री सूचना और प्रसारन मंत्राले ने कहा कि प्रतिवंदित संग भगवा जंडा कॉंग्रिस ने की इशर अप्पा को बरखास्त कर रे की मांग। 23 फरवरी को चौथे चरण में 69 सीटों पर वोटिंग होनी है जिसमें से प्रदेश की राजधानी लखनाउ से लेकर सोनिया गांधी का संसदी शेतर राइबरीली भी शामिल है इसके साथ ही जिस जगहा किसानों पर गाड़ी चढ़ाई गई थी लखीमपूर की उन सीटों दर भी वोटिंग होनी है इसके साथ ही पांचवे चरण के लिए भी चुनाव प्रचार तेज हो गया है यूपी के चुनावी रन में आज किस ने किस पर चलाई सियासी तीर देखे ये रिपोर्ट यूपी में आप पांचवे चरण के लिए चुनाव प्रचार अंतिम दौर में पहुँच गया है पांचवे चरण ने 11 जिलों की 61 सीटों पर 27 फरवरी को वोटिंग होगी इसके लिए 25 फरवरी की शाम 6 बजे प्रचार अभ्यान खत्म हो जाएगा इसलिए सारे दल प्रच जूट बोलते हैं बीजेपी के छोटे नेता छोटा जूट बोलते हैं उससे बड़े नेता उससे बड़ा जूट और सबसे बड़े नेता सबसे बड़ा जूट बोलते हैं जूट बोलने वाले बीजेपी के लोग आज फिर आपके बीच वोट मांगने आए हैं लेकिन जनत प्रियंका गांधी बीजेपी से पूछ रही है कि जनता के अच्छे दिन कब आएंगे। के दाम सरकार के पास महंगाई रोकने का कुछ भी नहीं है इंतजाम। वही बसपर सुप्रीमो मायावती ने भी आज पांचवे चरण के लिए हुंकार भरते हुए दलितों, आदिवासियों और पिछड़े वर्ग की समस्याओं के लिए बीजेपी और कॉंग्रेस और सपा की सरकारों को जिम्यदार ठहराते हुए तीखा हमला बोला। मायावती ने कहा कि ये तीनों दल एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। अमिश शा भी आज प्रियागराज की दौरे पर थे, पांचवे चरण के लिए चुनाप रचार करते हुए अमिश शा ने कहा अतीक एहमद, आजम खान और मुखतार अंसारी सपा बसपा के शासनकाल में सब को परिशान करते थे। आज ये सब जेल में हैं। अगर आपने गलती से भी अकलेश की सरकार ला दी तो ये जेल में रहेंगे क्या। अगर अतीक एहमद, मुखतार अंसारी और आजम खान को जेल में रखना है तो फिर से कमल खिलाना है। यूपी में बीजेपी मुश्किल में दिख रही है। विपक्ष महंगाई का मुद्दा उठा रहा है, बेरोजगारी को लेकर सवाल पूछ रहा है। बीजेपी इसका जवाब नहीं दे पा रही है। उसकी ओर से मुखतार अतीक आजम के नाम पर धुवी करण की कोशिच ज अलगे करनाटक हाई कोट में लगातार इस मामले पर सुनवाई हो रही है, हफ़ते के दूसरे दिन भी कोट पर सुनवाई जारी रही और कोट ने दोनों पक्षों की दलीले सुनी। करनाटक हाई कोट ने कहा कि वो इस सबता हिजाब से संबनित मामले का निप्टारा करना चाता है और इसमें शामें सभी पक्षों से सहीयोग मांगा है। उन्होंने कोट में दलील देते हुए कहा कि करनाटक शोशनिक संस्थानों के रूप में एक कानून है जिसमें एक विशेश पहनावा पहनने का उचित प्रतिबन लगता है। ये घोशना भी चाती है कि इसे पहनना इसलाम को मानने वाले सभी लोगों पर धार्मिक रूप से बाध्धेकारी है। सरकार ने आदालत में ये भी कहा कि हिजाब एक आवश्यक धार्मिक परंपरा नहीं है और धार्मिक निर्देशों को शोशनिक संस्थानों के बाहर रखना चाहिए। इस बेच कोट ने कहा कि दोनों पक्ष यदि जल्द ही अपनी दलीले पूरी कर ले तो इस मामले में इस साप्ता में फैसला सुनाया जा सकता है क्योंकि इस विवात के चलते चात्रों की शिक्षा पर भी असर पड़ रहा है। जिसके बाद कहा जा रहा है कि नितीश NDA से नाता तोड़ सकते हैं। नितीश के नाम को लेकर सियासी हलचल काफी तेज हो गई है और ऐसे में सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि क्या NDA की एकता में विपक्ष सेंध लगा चुका है। क्या राष्टपती चुनाओ में विपक्ष की मुहीम कामयाब होगी। दरसल नितीश कुमार को राष्टपती बनाने की बात की शुरूआत तब हुई जब इसी महीने के सियार और प्रिशान्त किशोर की मुलाकात होई। वही केसीयार मुंबई में शरत पवार और सीएम उद्दब ठाकरे से भी मुलाकात कर चुके हैं। नितीश को राष्टपती बनाने के लिए पूरे विपक्ष को एक जुट होना पड़ेगा, जिसके लिए केसीयार और प्रिशान्त किशोर बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। अपने ही सरकार पर आरोप और सवाल खड़े करने को लेकर अक्सर चर्चा में रहने वाले पिली भी से बीजेपी किसान साथ वरुन गांधी एक बार और चर्चा का केंद्र बने हुए हैं। वरुन गांधी कभी किसानों का मुद्दा तो कभी महंगाई का मुद्दा, कभी बेरोजगारी का मुद्दा तो कभी कुरोना जैसे मुद्दो पर अपनी ही सरकार यानि बीजेपी को आड़े हातों लेते आए हैं। आज फिर वरुन गांधी ने बैंकों और रेलवे की निजीकरण का मुद्दा उठाते हुए बीजेपी सरकार पर हमला बोला। कि इसकी वज़ा से ही रोजगार के अफसर कम होते जा रहे हैं। कर रहे बैंक कर्मचारियों के साथ हूँ। अब वरुन गांधी ने निजीकरण पर सरकार को घेरा है। देखना है कि बीजेपी इस पर क्या कहती है। सरकार नौकरियां तो दे नहीं रही उल्टा जो संस्थान नौकरियां उपलब्ध कराते हैं उन्हें ही निजी छेत्रों को बीचा जा रहा है। भविश्य में भी सरकार नौकरियां नहीं देगी। बीजेपी नेता का दावा है कि जनता इसका जवाब देगी। दस मार्च को ये पता चल जाएगा कि यूपी की जनता का फैसला क्या है। लेगने से पहले आज तमिलनाडू की जनता का फैसला जरूर सामने आ गया। आज तमिलनाडू में स्थानिय निकाय चुनावों की काउंटिंग हुई तो किसे मिली जीत और किसके हिस्से आई हार देखे ये रिपोर्ट। तमिलाणू में स्थाने निकाय चुनावों में बीजेपी का सूपड़ा साफ हो गया है। राजे की सतधारी डीम के कॉंग्रेस गडबंधन ने अपने सहयोगियों के साथ 70% से ज्यादा वोडों में जीत हासिल कर ली है। सभी 21 नगर निगमों में डीम के कॉंग्रेस गडब गडबंधन 165 से ज्यादा सीटों पर या तो जीत चुका है या फिर आगे चल रहा है। मदरई, तिरिची और कोयंबटूर नगर निगम में भी डीम के ने दो तीहाई से ज्यादा सीटों पर जीत हासिल की है। अधिकांश निगमों में बीजेपी का खाता तक नहीं खुल पाया है। 21 नगर निगमों के 1373 वर्डों में से घोशित 1200 पर नामों में से डीम के कॉंग्रेस गडबंधन को 961 सीटों पर जीत मिली है। जबकि AI डीम के गडबंधन 148 सीटों के साथ दूसरे नंबर पर है। बीजेपी को 3 सीटे ही मिल पाई हैं जबकि अन्य 28 वर्डों पर जीतने में कामियाब रहे हैं। जिसमें से डीम के कॉंग्रेस गडबंधन को 5080 सीटों पर जीत मिली है। नगर पंचायतों के वर्डों में अन्य को 1250 वर्डों से ज्यादा पर जीत के साथ दूसरे स्थान पर हैं AI डीम के गडबंधन को 1171 वर्डों में जीत मिली है। बीजेपी को यहां 14 वर्डों में ज चर्वनाख है ये सत्ता का पूर्ण दुर्पयोग है हम लोग मदरास हाई कोट का रुख करेंगे विधान सभा चुनावों से पहले बीजेपी के एक और हार हुई है अभी हाल ही में पशिम मंगाल में निकाए चुनाओ और अब तमिलनाडू निकाए राज बदला लेकिन किस किसमत नहीं दूसरी और दुनिया के किसमत में क्या जल्दी ही तीसरा विश्योद शुरू होना लिखा है यूक्रेन और रूस के बीच बढ़ते तनाव के बीच हालात लगातार बिगरते जा रहे हैं इस बीच रूसी राष्टपती ने बड़ा दाव चल दिया है बीते कई दुनिया में तहल का मच गया दरसल राष्टपती पुतिन ने रूसी सुरक्षा परिशत की बैठक के बाद पूरवी यूक्रेन के दोनेल्सक और लुहांस को अलग देश के रूप में मानता देने का एलान कर दिया है साथ ही कहा कि इन दोनों प्रांतों में शांती बनाए रखने के लिए रूसी सेना को भीज दिया गया है अब पुतिन के इस एलान से पूरी दुनिया में हल चल मच गई है यूरोपिय देशों अमेरिका और ब्रेटेन ने रूस और यूक्रेन के इन दोनों शेत्रों पर सक्थ प्रतिबन लगाने की चेतावनी भी जारी कर दी है अमेरिका ने तो इन दोनों शेहरों के लोगों की संपत्यों को फ्रीज करने का आदेश भी जारी कर दिया है इसके अलावा बिगड़े हालात के बीच सयुक्त राष्ट की बैठक हुई जिसमें भारत भी शामिल हुआ और इस मामले का शांती से हल निकालने पर जोर दिया भारत की तरफ से कहा गया कि वो सैने तनाव से इस सिथी को सुधारने के पक्ष में नहीं है बलकि मसले का हल बातचीस से ही निकल सकता है अब रूस के इस कदम पर युक्रेन के राष्टपती वलादमीर जलेंस्की की भी प्रतिक्रिया आई है जलेंस्की ने कहा कि विद्रो चुनावों को लेकर एडिया रिपोर्ट की यूपी का संग्राम पांचवे चरण में पहुंच गया है 27 फरवरी को पांचवे चरण के लिए मतदान होगा और सभी राजनितिक दलों ने चुनाव प्रचार के लिए अपनी अपनी तैयारियां पूरी कर ली है इस बीच एड के दामन के दाग और गहरे हो गए हैं पांचवे चरण में भी सियासी दलों ने दागियों और करोड़ पतियों पर जम कर प्यार लुटाया है 27 फरवरी को 61 सीट पर होने वाले चुनाव के लिए 685 उमीदवारों ने दाविदारी की है जिसमें 27 फीसिदी उमीदवारों पर आपरादिक मुकद में हैं वही 36 फीसिदी उमीदवार करोड़ पति हैं बलातकार और हत्या के आरोपियों को भी सियासी दलों ने टिकेट दिया है ADR ने सौमवार को पांचवे चरण के प्रत्याश्यों के शपत पत्र के विशलेशन के आधार पर रिपोर्ट जारी की है पांचवे चरण में 185 उमीदवारों ने अपने उपर आपरादिक मुकद में घोशित किये हैं जिसमें 141 के खिलाफ गंभीर अपरादों के आरोप है समाजवादी पार्टी से लेकर बीजेपी ने दागी और करोड़ पती उमीदवारों को टिकेट बाटा है पांचवे चरण में 12 उमीदवारों के उपर महिलाओं पर अत्या चार से जुड़े मुकद में दर्च हैं जिनमें सुल्तानपूर से सपा के उमीदवार अनुप सांडा पर बलातकार का मुकद में दर्च है आठ उमीदवारों के उपर हत्या का आरोप है कुंडा से उम्मीदवार, गुल्शन यादव, गोसाई गंज से अभै सिंग, चायल से पुजापाल, रुन्धोली से आनंद सैन और तिलोई से उम्मीदवार मौहमद नईम पर हत्या के आरूप हैं 31 उम्मीदवारों के उपर हत्या की कोशिश के आरूप हैं सपा के 49 फीसिदी, BJP के 42 फीसिदी, BSP और कॉंग्रेस के 28-28 फीसिदी उम्मीदवारों पर गंभीर अपराद के आरूप हैं आप के 14 फीसिदी और अपना दल सोनेवाल के 29 फीसिदी उम्मीदवारों पर गंभीर अपरादों के मुकदमे दर्ज हैं बीजेपी ने सबसे ज़्यादा करोड़ पतियों को टिकेट दिया है तो उसकी सहयोगी अपना दल भी उसी राह पर है उसके साथ में से 6 उम्मीदवार करोड़ पती हैं इनकी औसत संपत्ती 11 करोड़ से अधिक है पढ़ाई लिखाई की बात करें तो इस चरण में 69 फीसिदी उम्मीदवारों ने खुद को सनातक बताया है 34 फीसिदी उम्मीदवार पांचवी से पारवी तक पड़े हुए हैं महिलाओं की भागिदारी इस चरण में और कम हो गई है महस 13 फीसिदी महिलाएं चुनाव में दावेदारी कर रही हैं तिलोई से बीजेपी उम्मीदवार मयंकेश्वर शरण पी 58 करोड संपत्ती के साथ पहले पायदान पर हैं कुंडा से बीजेपी के प्रत्याशी सिंदुजा मिश्रा 52 करोड की दौलत के साथ दूसरे पायदान पर हैं अमेठी से बीजेपी के उम्मीदवार संजे सिंग 50 करोड की दौलत के साथ तीसरे स्थान पर हैं बियासबि के यशभदरि सिंग इसोली से मैदान में हैं जिन पर 26 गंभीर धारों में 21 मुकद्मेदर्ज है सपा के संदीप यादव इदाबाद उत्तरप्रदेश ये चुनाम रड़ रहे हैं जिन पर 24 घंबीर धारों के तह्त 35 मुकद्मे दर्ज हैं सपा के ही केश श्रीवास्तव जो पयाकपूर से मैदान में हैं उन पर नौ मुकदमे दर्च हैं तो आज अस बुलेटिन में बस इतना है देख सरे डीवी लाइफ नमस्कार